हेलो स्टूडेंट्स, हमारा मॉडल पेपर 2024 का 21वां प्रश्न है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिसके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है। इसके एक प्रश्न अथवा में और है, तो हम पहला प्रश्न देखते हैं कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात करने हैं। तो जो दो क्रमागत संख्याएँ होती है उनमें हमेशा एक का अंतर होता है, तो हम उनमें से एक पूर्णांक को x मान लेते हैं। माना एक धनात्मक पूर्णांक x है, तो दूसरा क्रमागत धनात्मक पूर्णांक हो जाएगा x plus एक। दो लगातार संख्याएं हैं और दो क्रमागत संख्याओं में हमेशा एक का ही अंतर होता है, तो पहला x हो गया तो दूसरा x plus एक हो जाएगा। अब प्रश्न में क्या दिया है कि इनके वर्गों का योग, वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है, तो हम इन दोनों का वर्ग करके जोड़ देंगे और वो तीन सौ पैंसठ बन जाएगा। प्रश्न अनुसार x का वर्ग और x plus एक का वर्ग जो है वो तीन सौ पैंसठ के बराबर है। X की स्क्वायर तो x square ही रहेगा, x plus एक का जब वर्ग करेंगे तो इसके ऊपर फॉर्मूला लग जाएगा x plus Y की होल स्क्वायर का, ये बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस दो x y plus y square. तो हमारे पास यहाँ y की जगह पर एक है, तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस दो गुणा एक्स गुणा एक प्लस एक की स्क्वायर बराबर तीन सौ पैंसठ। एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर जुड़ जाएगा, दो एक्स स्क्वायर दो गुणा एक्स गुणा एक बन जाएगा दो एक्स और एक की स्क्वायर एक बराबर में तीन सौ पैंसठ। दो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स बराबर तीन सौ पैंसठ, ये प्लस का एक इधर आके हो जाएगा इसमें से माइनस। इन दोनों में से देखो दो कॉमन आ जाएगा, दो कॉमन लेंगे बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर में रह गया तीन सौ चौंसठ, गुणा में दो है, पक्षांतरण करने पे हो जाएगा भाग में, तो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर तीन सौ चौंसठ बटा दो, अठारह दूनी छत्तीस, दो दुए चार, तो एक सौ बयासी हो गया। अब एक सौ बयासी को हम इधर ले आते हैं, तो x square plus x minus एक सौ बयासी बराबर जीरो। तो अब आपको ऐसी दो संख्याएँ ज्ञात करनी है कि जिनके गुणा तो एक सौ बयासी बने और घटाने पर प्लस का एक बचे। तो ऐसी दो संख्याएं क्या हो जाएंगी, चौदह और तेरह हो जाएंगी, जिनका गुणा एक सौ बयासी होता है, अंतर इनमें एक का है।
तो एक्स स्क्वेयर प्लस चौदह एक्स माइनस तेरह एक्स माइनस एक सौ बयासी बराबर जीरो। चौदह का तेरह से गुणा करेंगे तो माइनस एक सौ बयासी बनेगा, घटाएंगे तो प्लस का एक बच जाएगा। ये शुरू वाली दो संख्याएं जो है एक्स स्क्वेयर और चौदह एक्स, इनमें से हम एक्स कॉमन लेंगे तो बचेगा एक्स प्लस चौदह, और ये माइनस तेरह एक्स और माइनस एक सौ बयासी में से माइनस तेरह कॉमन लेंगे तो बचेगा एक्स प्लस चौदह। तेरह का एक सौ बयासी में भाग करेंगे चौदह बढ़ जाएगा। तो हमारे पास में दो गुणनखंड बन गए, एक तो ये हो जाएगा एक्स प्लस चौदह और एक हो जाएगा एक्स माइनस तेरह। एक्स प्लस चौदह और एक्स माइनस तेरह बराबर में जीरो। तो इनको जब हम हल करेंगे, जब x प्लस चौदह का मान होगा जीरो के बराबर तो x बराबर आ जाएगा माइनस का चौदह, और जब x माइनस तेरह बराबर होगा जीरो तो x का मान हो जाएगा तेरह। अब हमें प्रश्न में दिया गया है धनात्मक पूर्णांक, इसलिए x का जो सही मान होगा वो क्या बनेगा तेरह, ये वाला अमान्य हो जाएगा क्योंकि x एक धनात्मक पूर्णांक है। X धनात्मक पूर्णांक है इसलिए एक संख्या तो होगी हमारी, एक पूर्णांक तो हो गया तेरह और दूसरा हो जाएगा तेरह प्लस एक चौदह। तो ये हमारा इसका आंसर बन गया तेरह और चौदह। ऐसी दो संख्याएं हैं जिनके वर्गों का योग जो है वो तीन सौ पैंसठ होता है। आगे इसमें हमारे पास में अथवा में प्रश्न दिया गया है कि क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चौड़ाई से दोगुनी हो। लंबाई जो है वो चौड़ाई की दोगुनी है, तो अगर हम चौड़ाई को x मान लेते हैं तो लंबाई इसकी दो एक्स बन जाएगी और क्षेत्रफल जो है वो 800 वर्ग मीटर है। तो हमें उसकी लंबाई और चौड़ाई भी ज्ञात करनी है। जो राशि कम है चौड़ाई वाली उसको हम पहले x मानते हैं। माना आम की बगिया की चौड़ाई x मीटर है, इसलिए लंबाई कितनी हो जाएगी, लंबाई चौड़ाई की दुगुनी इसलिए दो एक्स मीटर। और बगिया का क्षेत्रफल कितना है, ये बगिया है कैसी, आयताकार। आयताकार बगिया का क्षेत्रफल है 800 वर्ग मीटर। एक आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, तो लंबाई गुणा चौड़ाई का मान है 800। हमारे पास में लंबाई तो हो गई दो एक्स, चौड़ाई हो गई एक्स बराबर 800। गुणा करें तो बन जाएगा दो का दो ही रहेगा, एक्स गुणा एक्स एक्स स्क्वायर हो गया, तो दो एक्स स्क्वायर बराबर आठ सौ। इससे एक्स स्क्वायर का मान आ जाएगा आठ सौ बटा में दो।
800 में दो का भाग कर दें, 400 आ जाएगा। और जब हम x का मान निकालेंगे तो हमें 400 का करना पड़ेगा वर्गमूल, और 400 का वर्गमूल बन जाएगा प्लस माइनस बीस मीटर। अब चूंकि किसी भी आयत की भुजा जो होती है, बगीचे की या सिंपल आयत की, वो हमेशा धनात्मक होती है। आयताकार बगीचे की भुजा धनात्मक होगी, इसलिए इसकी चौड़ाई तो बन जाएगी 20 मीटर और लंबाई हो जाएगी दो गुणा बीस यानी कि 40 मीटर। तो इस बगीचे में लंबाई 40 और इसकी चौड़ाई जो है वो 20 मीटर हो जाएगी। तो इस प्रकार का बगीचा जो है वो बनाना संभव है। अतः ऐसा बगीचा बनाना, ऐसी बगिया बनाना संभव है। ये संभव कब नहीं होता? जब इसमें भुजा का मान ऋणात्मक आ जाता। अगर सिर्फ अकेला मान माइनस वाला आता तो हमें ऐसा बगीचा बनाना संभव नहीं होता, क्योंकि भुजा की लंबाई ऋणात्मक नहीं होती। अब धनात्मक आ गया तो ये बनाना भी संभव है। जो x का मान है वो चौड़ाई है, लंबाई चौड़ाई की दुगुनी, इसलिए 40 मीटर हो गई। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।